तो बई स्वागत है आपका आज के लेक्चर में आज है आपका डे 48 डे 48 आज हम पढ़ेंगे वाल के नोज लास लास में हम लोग ने पूरा बिल्डप कर लिया था अब अब प्लेट टेक्टॉनिक्स के बारे में बात की थी हमने बताया था प्लेट कैसे कैसे मूव करते हैं सकते हैं एक दूसरे के पास जा जा सकते हैं इनले लास बॉंटेंट हम लोग ने डिसकस करी लास कलास में बाइपेडिट्स और प्लेट्सके मूव्मेंट करो अपस में जे त्रीके से होते हैं अब एकenders की मूव्मेंटिक्स लिकशनिक्स करी कुछा है हम लोगोग को समझना वॉक्षाइन की बारे में और जाधा हम लोग जानकारी करेंगे इस क्लास में तो लेट सबसे बहले देखि वॉक्षान की अलग आरहा है कि मैं आपका धक्रária कर रहा है क्या कर रहा है अब ढ़ल सबडक्षन होता है ना आपकीती सबदक्षन हो पूरा प्रोसेस बूलते हैं विल्कैनिद अब्स अब प्रकार के टीन प्रकार के आपके वालकेनों क्टिभ शेयर विए वे करता लावा करते हैं अपका इनक्टिव वॉलकरों होते हैं इसमें आपका बहुत शमय तक और अर्प्षिन मिले विद आपके कि डेखने यहां पर बात करें रहु हैं मैं तो बहुत व्याद हमें तक आपका कोई इस्टोजन नहीं हुआ होता है, लेके पॉसिबिलिटी है कभी भी होता है सब्सक्राइब कोई पॉसिबिलिटी नहीं है नो पॉसिबिलिटी ओफ एक्स्पोजिन यह होगे आपके मेट्रियल निकलते हैं इसके अलावा आपका तीसरा जो निकलता है वो है लावा वाटर वेपर तो समझाने की जरूत नहीं होता क्या है गैसेस की बात करें कौन-कौन से गैसे आपके यहां पे निकलते हैं जैसे हाइट्रोजन सल्फाइट के अलावा आपका कार्बन डाइसल्फाइड इसके अलावा कार्बन डाइसल्फाइड निकलता है आपका यहां पर आपके जमीन के नीचे है यहां पर मैंटल में जब तक आपके मैंटल में है यह तब तक इसको कहेंगे मैंगा जब यह मैंटेल से बाहर निकलता है और क्रस्ट की तरफ आता है और क्रस्ट से बाहर निकलके इस सर्फेस की ऊपर बहने लगता है तो यह इसको हम लोग वहते हैं आपका लावा ठीक है आई हो बात समय मारी होगी लावा और बैग्मा की अब एक चीज और यहां पर दिहां द इसको लावा नहीं बोल सकते हैं तो इसको भी अमलों लोग मैंग माही बोलेंगे एक बारिस पर बहुत करने लगा सब हम लोग इसको बholतेते हैं लावा और कि अभान इह वाल्केम स्वर्पर दिफंस अगी कर दो प्रकार आकर म 1958 लावा और आपका हो सकता है शक्ता है यह आपका लावा होगा वो आपका डार्क कलर का होगा काफी डार्क होगा देखने में और एसिडिक वाला जो होगा वो आपका लाइट कलर कलर light color का होगा या yellowish color का होगा तो यह तो बात होगी color की आप इसकी viscosity की बात करें अच्छा content में इसमें जो silica है दोनों में silica present होता है लेकिन आपका जो silica content होता है in case of alkaline वो काफी ज़्यादा कम होता है और acidic में silica content काफी ज़्यादा high होता है तो silica content होने के वज़े यह काफी जादा viscous हो जाता है viscous हो जाता या thick हो जाता है फ्लुइड नहीं रहता जाता और silica मातरा कम होने के कारण जो alkaline lava होता है उस वो आपका उसकी viscosity कम होती है फ्लुइड होता है आसानी से flow करता है ठीक है इसके अलावा भी यहाँ पे जो आपका alkaline lava है उसमें iron मिलेगा आपको magnesium मिलेगा magnesium के अलावा lime मिलेगा और अगर हम acidic lava की बात करें तो उसमें sodium होगा उसके बात potassium होगा aluminium होगा, felt spar होगा तो यह सब आपके minerals मिलता है in case of acidic lava तो हमको समझ में आके difference between both lava alkaline and acidic अब explosion कहीं प्रकार देखता है explosion किस तडिके से होता है एक होता है आपका Vesuvian type एक होता है प्लीन टाइप दोनों एक ही है वेसुवियन टाइप के लिए या प्लीन टाइप के लिए इसके बाद आप Hawaiian type देख सकता है Hawaii ने भी एक volcano है उसके जैसा और एक होता है स्ट्रॉम्बोलियन वल्केनियन यह सब डिफरेंट टाइप्स और explosions होता है तो सबसेहदा fluid कौन सा होता है तरल वह होता है आपका Hawaiian type बहुत जादा fluid होता है और काफी जादा लंबे distance तक travel कर सकता है travel करते करते काफी दूर पहुँच जाता है Hawaiian type और इसका जास उल्टा आपका Vulcanian होता है बहुत जादा viscous होता है निकलते ही निकलते ही आपका solidify कर जादा जादा दूर तक बिल्कुल travel नहीं करता है सबस्यादा viscous ठीक है बाकी आपका plenian और strombolian यह दोनों ही आपके काफी viscous होता है लेकिन strombolian में क्या खास बात है यह basalt से बना होता है basaltic होता है और बहुत जादा explosive होता है काफी explosion के साथ आपका यह होता है यह देख आपके सामने लिस्ट रख दी है सारे active volcanoes इंपोर्टेंट है तो पूल जो सकता है कि मैस अपॉलिंग में भी पूल सकता है कौन से country में कौन सापका active volcano है यह आपका पूरा लिस्ट इसको धान में रखिए कुछ इंपोर्टेंट जो है उसको पढ़ेंगे हम लोग जैसे की बैरन आइलेंड बैरन आइलेंड आपका अंदमान निकोवार आइलेंड इंडिया में है यह active volcano है अच्छा इसके रहावा हम लोग बात करते हैं यह इसको क्या नाम है, तो तो मुष्ट आपका अवांटेंट आपका अंडिया मांटेन है को आपका मॉणटेंट है वालंिक मॉंटेन है ह्वाई के अंदर आपका most active volcano है Most Active alltid volcano सबसे जहादा आपका active volcano कौन सा है, देखी किला लूए क्योंकि यह आपका 34 साल से लगातार इसमें आपका एक्सलोजन होई रहा है यह आपके हवाई आइलाइन्स में है और कौन की इंपोर्टेंट है रिखते हैं तो अगर सबसे ज्यादा अक्टिव वल्केनों है यह आपका नंबर वान है आपका किलाल हुए टैकेन नंबर पे कोई आता है एकनते आपका मॉंट एतना है है शेकंड नमबर पे हैं शेकंड नमबर मोस्ट आक्टिव वॉलचय्व मॉंन एटना यह आपका मॉंट एतना सिब गोंट पहल भी देखेंगे इसको, ठीक है, Mount Etna आपका Sicily नाम के island में है, Italy के, इसके अलावा आपका largest volcano, size में, eruption की बात नहीं कर रहा है, largest volcano in size, इस कौन सा, इन में से कौन सा है, इसमें हवाई में ही आपका largest volcano, is in Mauna Loa, Mauna Loa is the largest volcano, ये आपका सबसे ज़्यादा largest volcano है, हवाई में है ये तो हवाई में आपके सबसे ज़्यादा most active Kilalua, और सबसे largest Mauna Loa, तो ये दो हवाई के important islands, sorry, volcanoes हो गए, Mount Etna की बात करी, Italy में, ये भी हम लोगों देख लिया, अच्छा, इसके अलावा आपका, एक और है, आपका Sicily जो island के north में, Sicily island के north में, आपको एक और island मिलेगा, इसका क् स्ट्रॉमबोली, स्ट्रॉमबोली भी आपका Italy में ही है, तीक है, Sicily के ही पास है, ये भी हम लोग आगे map में देखेंगे, तो स्ट्रॉमबोली वालकोन भी आपका काफी important है, आपके शिसली के north में है, और एक special island है, जिसका नाम है, लिपारी, लिपारी island, लिपारी island आपका इसे continuously gases निकलते हैं, और वो burn करते हैं, और काफी द्यादा रोशनी होती है, because of this eruption, तो ये हमेशा एक lighthouse की तरह काम करता है, इसे lighthouse में हमेशा रोशनी होती है, उस तरीके से स्ट्रॉमबोली में भी हमेशा आपका रोशनी रहेगा, तो इसे हम लोग कहते हैं, lighthouse of Mediterranean Sea, क्या कहते ह हैं, next हम लोग बात करते हैं, यहाँ पर एक Ojas Del Salado है, South America में है, चिली और अर्जंटीना के बॉर्डर में आपका Ojas Del Salado है, active volcano है, तो यह आपका, इसना हाइस वालकेनिक मौन्टन ऑफ दे वर्ल्ड, यह हाइस्ट है, तो आपने देखा, यह हाइस्ट है, हाइस्ट है, हाइस होना लोग हो जाएगा, और सबसे जादा जो आपका most active volcano है, वो आपका किला लुआ हो जाएगा, second है, आपका Mount Aetna, और Lighthouse of Mediterraneancy किसको बोलता है, स्ट्रॉम बोली को बोलता है, तो यह सारी चीज़े हम लोगों को ध्यान में रखने हैं, इसके अलावा, आपका एक Antarctica में भी है, अंटाक्टिका में कौन सा है, यहाँ पर देख सकते हैं, आप Mount Erebrus, Mount Erebrus आपका अंटाक्टिका में है, और कौन से आइलेंड में है, यह भी याद रह सकते हैं, आर रास आइलेंड, रास आइलेंड है, यहाँ पर आपका Mount Ebrus है, it is the active volcano of Antarctica, ठीक है, Mount Ebrus देख लिया है, अच्छा, जापान में कौन सा है, देखिए, जापान में आपका Poojiyama है, Mount Poojiyama, अच्छा, इसके अलावा बाकी सारे एक बार हम लोग और डिसक्स कर लेते हैं, देखिए, अरटा आले, अरटा आले आपका एथियोपिया में है, फियगो, फियोगो आपका गउटे माला म में है, La Palma, Canary Island, Canary Island, ठीक है, यह स्पेन का ही पार्ट है, ठीक है, टाइडे, यह भी Canary Island में है, टाइडे और La Palma, Canary Islands में है, फिर आपका देखिए, मेरापी, ठीक है, मेरापी, मेरापी आइलेंड कि इदर है, देखिए, इंडोनेशा में, you have the मेरापी आइलेंड, इसके पोपो कटे पेटल, पोपो कटे पेटल, यह कहां पर है, मेक्सिको में, पोपो कटे पेटल, मेक्सिको, उसके बाद, लोई ही, लोई ही आपका हवाई में है, पील देख लिए हमने हवाई में, लोई ही, इलालुआ, माउना लोआ, ठीक है, माउन्ट एब्रूस देख लिया मंतना देख लिया उसके बाद साफ फीरे हिल्स के साफ केरबियन आइलन्ड ओफ मॉन सेराट एक करीबियन आइलेंड है इसलिदे जेक लिए वहाँ पर आपका HUNGा टॉंगा टॉंगा आपका है और नाम का वॉल्केनो है उसके बाद हम लोग इनक्टिव वालकेनों की बात करें तेकिए माउंट वेश्यूवियस है आपका इटली में इनक्टिव है इनक्टिव का मतलब यह है कि वैसे तो आपका कि यह अभी देखिए 1931 में लास्ट ताइम आपका इरप्ट हुआ था 1931 कहीं साल हो डॉर्मेंट रहने के बाद अचानक से फट गया था अभी तो इनक्टिव है इससे कहते है इनक्टिव लेकिन हो सकता है एक्स्वोजन कभी हो जाए इसके लावा मांट सेंट हेलेंस है आप वह सब्सकों करें मांन फूजी आप ता त्चापान में ता तो इसे कहते है फूजी ऑफ अमेरिका कि अमेरिका का फूजी आमाद ृच्छांव हैम configur अधेसको दोनों में क्यों लिखाईट्याउड इनक्टिव लिखा इस दिक् nomination हमट है नहीं यह यह की कि आपके extinct है, वहाँ होने के chances नहीं है, लेकिन एक mount है, वहाँ पे chances है, हो सकता है, हुआ है recent past में, तो इसलिए इसको inactive में भी गिन ले रहे हैं हम लोग और extinct में भी गिन ले रहे हैं, इसके लावा चिम्बो राजो जादा इसमें भाग लगानी जरूरत नहीं है, कि याद र समावन्द ये आपके दो आपके volcanic mountains है in Iran, तो आई होप ये सारे नाम हम लोग को याद रखने है, इसका कोई option नहीं है, याद रखना पड़ेगा, ठीक है, इसके लावा एक और है, यह आपे लिखा नहीं है, पोपा, पोपा is in Myanmar, ये भी एक extent volcano है, नियान मार में आपका याद रखने है, बात करते हैं, पाइरो क्लास्टिक डबरीज क्या होता है, ये तर्म है, इतना धुआ निकल रहे हैं यहापे, ये धुआ जो है, इसमें क्या-क्या चीज़े हैं, आपका hot rocks है, hot rock fragments, तूटे हुए rock के fragments हैं इस धुए में, और आपके ये hot gases हैं, ठीक है, and entrapped air, इसकी बीच में air भी entrapped हुआ है, और ये काफी speed से देखिए, आपके mountain में, नीचे की तरफ बढ़ने चले जा रहे हैं, ठीक है, high speeds, in thick grey to black turbulent clouds, अब ये पूरे turbulent clouds है ना, हर जगे देखें, these are clouds, और ये clouds जो हैं, हवा में तो ओड़ नहीं रहे, ये आपका जमीन से touch होकी जा ये जब इस तरीके से move करते हैं, इसको बोलता है, pyroclastic debris, तर में ध्यान दख चुकते हैं, next बात करते हैं, अब हम लोग concept पर आते हैं, देखिए, ये chemical competition वाला slide तो पहली भी देखा था हमने, उसमें inner core बताया था, outer core बताया था, वह आपका nickel इससे होता है, इसमें iron होता है, iron, nickel और silica होता है, outer core में, इसको जाने दीजिए, अब बात करते हैं, mantle, oceans और continents की, देखिए, ध्यान दीजिए कह यहां पर, ये हम लोग पढ़ चुके हैं, दुबारे एक बार रिवाइस कर रहे हैं हम लोग, क्या है, mantle में क्या है, ओलीवाइन है, ओलीवाइन highly fluid है, उसके बाद ocean, oceanic crust आपका basalt से बनता है, ठीक है, क्या होता है, ओलीवाइन जो rock है, वो जब आपका थंडा होता है, तो basalt में convert हो जाता है, तो नीचे जैसे magma है, नीचे आपका जैसे magma है, magma बाहर आया, इसके ocean की नीचे, ये ocean की नीचे सारा काम हो रहा है, ocean की नीचे magma बाहर आया, जो कि क्या है, ओलीवाइन है, घंडा हो के क्या बनेगा, basalt बनाएगा, इसलिए आपका जो oceanic crust है, basalt का बनता है, लेकिन अब जब continents की बात हो आएगी, तो क्या होगा, ये oceanic crust होगा, ये आपका continental crust के नीचे इस्तर के सबड़क करेगा, सबड़क करने के वज़े से, अब ये basalt है न, जल गर्मि के कारण बाहर निकलेगा, और क्या बनाएगा, ये basalt आपका andeside बनाता है, andeside फिर आपका granite बनाता है, यह तो granite बनेगा basalt के melt होने के वज़े से, तो देखिए, अब ये जो आपका basalt है, ये जब Continental Crust बनाएगा अपका ग्राननाईट और अंडेसाइड ने आपका अखताभी स्विं syndrome जो एक बांद में करता है और यहां पर इस दिवत है कि है क्यों कि यह Сांद लाइट है इसलिए उपर की तरफ आता है और इसलिए आपको वॉल्कनिक इरॉप्शन आपको देखने को मिलते हैं यह हम लोग डिसकस कर चुके हैं तो ओविएसली यहां पे एक चीज और ध्यान में रखना एक्स्टा चीज हम लोग पढ़ रहे हैं वह आपका जो बैसाल्ट वाला जो इतना आपका मटीरियल है वह जब आपका मेल्ट होता है तो अब वह बरदास्ट नहीं कर पाता उसको उपर आना है तेजी से और बहुत ही स्पीड से उपर आता और ऐसा ब्लास्ट करता है तो एंडेसाइटिक जो इरॉप्शन होते हैं वह आपके काफी जादा व सबस्क्राइब हो गहीं अब लुम आगे देखते हैं जैसे यह देखिया दिरे दिरे बहर है तो यह क्या है बैसाल्टिक कै दिस बैस प्रम निकल रहे यह सहापका काफी वाइलेंट एक्स लोजन हो रहा है तो व्यों क्या हो जाएगा एंडेसाइट होगा तो तो आपको सवंज में आ गया कौन सा वालकेनों धीरे धीरे प्टेगा कौन सा विल्कुल लब जमीन पाड़ के निकलेगा एकड़ एक्सप्लोजन के निकलेगा यह देख लिए हमने अब बात करते हैं हम लोग एक एक प्रकार के वालकेनिजम पहला देखा हमने देखें मिड् के नीचे क्या है आपका मैंटल है ना मैंटल में ओलीवाइन होगा ओलीवाइन इसे समंदर उपर बाहर आएगा अगर समंदर के उपर इसके बाहर आ जाएगा तो आपके मिड़् ओशनिक रिज आप देख चुके वहां पर इस प्रकार के जो वालकेनिजम पाए जाते हैं वह आपके कैसे होंगे बैसाल से बने होंगे की नहीं होंगे वही नीचे ओलीवाइन है ओलीवाइन मेल्ट होके क्या बनेगा बैसाल्टी तो बनेगा तो बैसाल्ट ऊपर आ जाता है और आपका यहां पर तेहरता है तो यह जो है आपका लावा बैसाल्टिक लावा होता है यसे कहते हैं, Mid Oceanic Ridge Beside, ठीक है? अचा, Mid Oceanic Ridge में, Mid Oceanic Ridge लिखाने की जरूरत तो नहीं है, अल्रेड हम लग लास लास में देख चुके है, ठीक है, Atlantic Ocean के बीच में आपका इस तरीके से Ridge बनता है, तो ऐसा कहते हैं कि 75% of all volcanic activity पूरे दुनिया में जितनी की volcanic activity होती है, उसका 75% तो स समीन के नीचे हो रहा है, समीन के नीचे अंदेशल्स, ओसन के नीचे हो रहा है, कहां पर? Mid Oceanic Ridge में हो रहा है, Mid Oceanic Ridge में सबसे जादा volcanic आपका eruptions देखने को मिलते हैं, ठीक है, कैसे होते हैं, basaltic होते हैं, याने कि slowly slowly निकलते हैं, बहुत जादा violent नहीं होते हैं, ठीक है? नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, Mediterranean Volcanism, यह देखिए, Mediterranean Sea है, यह पुरा Mediterranean Sea के आसपास आप कहीं सारे important volcano हो देख रहे हैं ना, देखिए यहां पर, यह देखिए, यह आपका Sicily का island है, यह आपने Mount Aetna बताया था, उसके उपर just, उसके north में, Sicily के north में हमने बताया था, स्ट्र Mediterranean Sea के नीचे आपका यह volcano है, अंडरोचल, ठीक है, इसके इलावा यहां देखिए, Mount Vesuvius है, Mount Vesuvius के पास आपका एक city है, Naples, Naples City के पास आपका Mount Vesuvius है, ठीक है, तो आप देख रहे हैं ना, यह Mediterranean Sea में कहीं सारे आपके volcanic regions आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है, और यह क्यों होता है, यह इसली होता है, यह आपका इसली देखने को मिलेगा, क्यूंकि, देकि Mediterranean is active volcanoes, Mediterranean में active volcanoes है, कहा पे Italy में, देखा हमने इटली में कहीं सारह है, Italy and the Aegean Sea, तो कहा है आपका Aegean Sea, यह आपका Aegean Sea है, इस Aegean Sea के आजसपास भी आपको यह Aegean Sea है, इस Aegean Sea के आसपास भी आपको काफी वाल्केन के अक्टिविटी देखने को मिलती है तो मेडिटेरियन सी है अक्टिव वाल्केनोस बता है आपने कहां पे आपका इटली के पास और एगेंसी के पास तो वाल्केनेजम इस ड्यू टू अफ्रिकन प्लेट अक्टिव खौनगों कहां प्लेटा है यह मेडिटरीयन सी भाला एके तो है तो अबडियसलिशल यहां पर आपको वॉल्केनो देखने को मिलेंगे, वॉल्केन देखने को मिलेंगे तो यह सारी प्र की अपकोपं से यहं लगा मिलेगी. तो Mount Etna, यह आपका Europe का most active volcano है, वई World 2nd number के active volcano है, । माइते अपका second number पर देख लिए हमने, वर्ल्स तॉल्स वालकेनो, इस वन उप दॉल्स तॉल्स वालकेनो, Sicily Island में है अब को पता है, स्टॉमबोली की बारे में जानते हैं, Lighthouse of Mediterranean बोलते हैं, इस तॉमबोली, स्टॉंबोली आपका देखा है यहां पर है स्टॉंबोली अपtit na आपका ये जिसलि आईलेंट पर है इससके नौर्थ में आपके इसटॉंबोली अपminute सbenफ का स्टोम बूली हो गया मांत वेसुवियस उनलि एक्टिव वाल कि योग इन बात करी थी ना तो अभी की नाइटीन ने अगड़ लूक्त किया तो अभी तो कुछ लो क्या सकते हैं वह थैंक वैट्टों पहले ही इरब्ट ऑप्रस अभी तो उसका शालों पहले ही रप्त तो अगर आप से पूछा जाए ओनली अक्टिव वलकेनों में यूरोप में कौन सा है वह है मांट वैसूवियस याद रखिएगा मारसीली है जैसे कि मैंने बताया कि this is a submerged volcano यह अपका submerged है ठीक है यह अपका submerged है यहां पर हम लोग बात करें किया है किसकी मारसीली की मारसीली आपका submerged है तो मारसीली is the largest submerged volcano in Europe यूरोप का सबसे largest submerged volcano तो पानी के अंदर है न वलकेनो तो टिरेनियन सी बिट्वीन पैलर्मो एंड नेपल्स यह आपका मारसीली है आप सकते हैं MT. Vesuvius आपका Naples के पास है यहां नेपल्स है आपका रूम में इहीं पर नेपल्स है MT. Etena, Stromboli, Marsilie और MT. Vesuvius एक मात्र आपका mainland पर बाकी यह सारे आपके island पर है साय ले ले लिजिये MT. Etena, Marsilie तो आपका समंदर के नीचे है तो माउंट-वेस अपका मेन लैंड पर ये भी देख ली हमने यह क्यों बन रहे हैं सब विकाज आपका कही सारे ब्लॉक में तूट चुका है और यहां पे अंडश्य एरुपशन होते हैं अंडश्य एरुपशन मतलब जोरदार एरुपशन जोर्दार एरुप्शन हो रहे हैं यह आपके वाइलें इरॉप्शन देखने को मिलेगा और काफी फ्रीक्वेंट इंट्राक्षन होता है इसलिए आपके जो इरॉप्शन है वो भी फ्रीक्वेंट मौंट मांट सुप यह सारी चीज है अम लोग यह अगे बढ़ते हैं अब लोग बात करते हैं, hot spot volcanism की, हम लोग ने क्या क्या देख लिया, हम लोग ने Mediterranean के अलावा कुछ देख लिया, इसके अलावा हमने क्या mid oceanic ridge नहीं देख लिया, mid oceanic ridge भी तो देख लिया, अब हम लोग क्या देखेंगे, अब we will be studying hot spot volcanism, क्या होता है, hot spot volcanism, होट spot volcanism is a type of volcanism that occurs at abnormally hot centers called mantle plumes, ठीक है, हमने पढ़ा, कुछ समझ में नहीं आया, चलिए देखेंगे, यहाँ पे देखते हैं, क्या है, हवाई का example ले रहे, तो हवाई के ऊपर आपका कौन सा plate है, oceanic plate है, कौन सा, pacific plate देखने को मिल रहे हैं, और यह जो pacific plate है, यह अपना motion कर रहा है, slow motion कर रहा है क्योंकि दो plate होते हैं, यह हमारा pacific plate है, उसके inside भी एक plate होगा, उसके inside भी एक plate होगा, तो यहाँ पे आपका कहीं ना कहीं तो subject कर रहा होगा यह, और ऐसा motion हो रहा होगा, ठीक है, तो कहीं से आपका इस तरीके से हो रहा होगा, इसको convection cell होगा नीचे, इसके वज़े से यह मूब कर रहा होगा, तो pacific plate तो continuously मूब कर रहा है, लेकिन इसके नीचे आपके होते है, mantle plume, mantle plume का मतलब यह है कि इस point पे आपका mantle काफी जमा हुआ है, pacific plate मूब कर रहा है, और यह mantle धीर धीर उपर आ रहा है, तीक है, यह धीर धीर उपर आ रहा है, उपर आकर एक mountain बना दि से, यह सारे islands है, mountain islands, मतलब यह आपके mountain बन रहा है, यह island बन गया, यह एक और island बन गया, यह एक और island बन गया, ऐसे करके यह सारे island बन रहा है, और यह आपका हवाई का, देखिए, Mauna Loa Island है यहाँ पे, हिलाल हुआ है, अभी currently आपका mantle का plume है, इसके जस्ट नीचे है, लेकि आपका यहाँ पर होता है, इसी तरीके से होता है, देखिए, Mauna Loa Island का plume है, यह आपका plate इसके उपर move कर रहा है, अभी वालकनों यहाँ पर बन के तयार हो गया, यह पिर यहाँ मूव कर गया, इसके बाद यहाँ नया वालकनों आया, प्लेट नीचे उपर नीचे नीचे यह तो यह क्या मैंटल प्लूम तो उसी जगह पर है तो I hope बास समझ में आ रही होगी किस तरीके से छोटी योटे ऐसे island बन जाते हैं वापस आते हैं फिर से पढ़ेंगे hot spot volcanism is a type of volcanism that occurs at abnormally hot centers hot center है यह मैंटल प्लूम और stationary है move नहीं कर रहा इसके उपर की plate move कर रही है unique क्या है it does not occur at the boundaries of tectonic plates normally हमने क्या देखा था जो tectonic plates की boundaries है दो tectonic plates की boundaries में से एक subject करता है और वो बाहर निकल के फिर आपका वालकनों बनाता है क्या ऐसा situation है यह नहीं यह unique situation है इसमें आपका tectonic plates की boundary में नहीं है boundary के अंदर है मतलब यह आपका plate है plate के नीचे यहाँ पर कई mantle का plume मन रहा होगा जो बाहर निकल रहा होगा इसको बोलते है हम लोग hot spot यह जो mantle का mantle plumes है इसी को hot spot बोलेंगे यहाँ से hot mantle आपका जमीन के बाहर आ रहा है plate से दूर यह देखिए edge of plate है यह आपका plate से दूर है यहाँ पर निकल रहा है सारा volcano आई होप बात समझ में आ रही होगी hot spot is a large plume of hot mantle material that rises from the deep within the earth as the plate moves over the hot spot a line of volcanoes develop line of volcanoes develop कर रहे ना यहाँ पर sorry यहाँ पर देखिए line of volcanoes यह एक, यह दो यह तीन, यह चार यह 5, सबसे पहले कौन सा बना होगा यह वाला बना होगा यह move करते करते क्या हुआ, इस side आ गया ठीक है, तो line of volcanoes बन रहे है तो यही तो हम लोग डिसकस कर रहे है hot spot volcanoes from the hot plumes of magmarizes रहे है, यह सब समझ में आ गया हमको यह भी हमको समझ में आ गया I hope clear हो गई होगी सारी बाते चलिए में examples ही बात करें examples में यह देखिए, आप Madagascar पास आपका reunion island है यह इसके नीचे भी, इस reunion island के नीचे भी आपका mantle का plume है, hot spot है जहां से आपका volcano का eruption हो रहा है lava continuously निकल रहा है तो यह आपने reunion देख लिया इसके अलावा देखिए हमने हवाई USA से दूर है ना यह हवाई इस हवाईन island में हमने Mauna Loa, Kilalua यह सब हमने देखा volcanoes है, यह भी एक hot spot volcano है यह हवाई के आपका margin है, margin तो यहां होता अगर margin में होता तो आपका Pacific Plate तो यहां पर है North American Plate यहां पर है यहां पर होने चाहिए थे ना वालकनोस पर यहां पर नहीं है, यहां पर प्लेट के सेंटर में है तो यह क्या होगा, यहां पर निकलते चले जा रहे है और बनते चले जा रहे हैं यहां पर कहीं होगा जहां से आपका island chains create हो रहे हैं, ठीक है, तो यह Aleutian islands भी important है, यह तो कुछ examples हैं, और example देखिए, जैसे कि आपका reunion island, Chagos, Lakidivi ridge, Louisville ridge, Yellowstone, Hawaii, Phurile Island, Aleutian Island, Iceland, Galapagos Island, Azores Island, Canaries Island, यह सब आप में मार्क भी कर सकते हैं, क्या करना है? गुगल मैप में डालना है, यह सब देख लेना है, कुछ तो दिखा दिया हमने आपको, हवाई दिखा दिया हमने, reunion दिखा दिया, Aleutian दिखा दिया, बाकी सारे भी साज कर सकते हैं यह भी आपके साब होट स्पोर्ट वॉल्किन उसके कारणी यह सारे आइलेंड फॉर्म होते हैं अब बात करते हैं लावा प्लैटू की तो अभी हम लोग नेक्स टॉपिक पर बढ़ते हैं ठीक है हम लोग वॉल्किनों पढ़ रहे थे हमने मेडोने ओशन यहां से म्यगमा बहार आरहा है ऊपर से फ्लेट गए ज़रुरी थोड़ी है कि मॉणुम्ली कर रहा है और आपको आपके लगभा च्रूपि brightest वॉलकिन की कारणी तो हो रहा है अंदर से म्यगमा बहारा है लेकर मौंटेन नहीं बना रहा प्लाटू बना रहा है, तो भाई लावा प्लाटू उगया है, एक तो कैसो सकता है, यह जो बाहर निकला, ये प्लेट आपका मूव कर रहा है इसके उपर यह आपका दिर दिर मूव करता है ना आपका ओशनीक प्लेट ले ले या कॉंटिनेंट्र प्लेट ले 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 तो ले तो टोड़के वॉलकेनू से मतलब बीच में कोई भी उसको लूज जगह मिलेगी वहां से बाहर निकल तो यहांसे बाहर निकल रहा उसे वहलकनो बो लेंगे, आप जानते हैं तो इस तरीका से बाहर आरा है लेकिन लेकिन मानलेते हैं यह बधी फ्लूइड़ है ना एक और पर स wrath करेंह रहा है इस उनिस्टाममे के रहा mamagam मतलब डीपली जाके हम explain करने कोचिश कर रहे हैं यह लावा प्लैटू बना दिया आपका ठीक है तो यह होता लावा प्लैटू लावा प्लैटू भी हम लोगा ने हमारा देख लिया नया टॉपिक यह भी कम्प्लिय अगर समझ में नहीं आएगी आगे देखिए और क्लियर हो यह लावा प्लैटू यह भी युएसे में अंत्रिम प्लैटू आपका नॉर्डन आयरलैंड में है इसको थोड़ा बढ़ अच्छेटी करें बिल्कुल प्रिस्टल केर हो जाना चाहिए देखिए डेकल प्लैटू का फर्मेशन देखता है सारी चीज एक दम क्लियर हो जाए अंटर्क्टिका है और यह रहा हमारा इंडिया कुछ हजार सालों बाद तोड़े से और अलग अलग हुए अब यह जो इंडिया जो यहां से है दीरे दीरे ऊपर जा रहा है नॉर्दन मूव करेगा यह आपका इंडिया है इंडियन सब कॉंटिनेंट यहां पर दिखरा है यह आपका उपर की तरफ मूव कर रहा है ठीक है? यह आपका एफरिका है यह देखे यह आपका एफरिका है और एफरिका से जुड़ा हुआ था इंडियन कॉंटिनेंट यह आपका उपर की तरफ मूव कर रहा है उपर की तरफ मूव किया, और उपर की तरफ मूव किया, यहां पर आ गया, उसके बाद फाइनली जाके यह इंडियन जो सब कॉंटिनेंट है, यह जाके आपका जुडगया आपका यूरेशन प्लेट से, ठीक है, और हमारा इंडिया अभी करेंट जो सिच्वोशन है, यह हमक इस होट्सपोट के उपर जब इंडिया ट्राइवल कर रहा था तो यहां पर आपको डेकन प्लैटू बना यहां पर इस एरिया में आपका यहां पर लावा जो है इकटाओ के प्लेन बंदा जला जा रहा है ठीक है यह देखे नीचे से मैगमा निकल रहा है उपर से इंडियन इंडियन प्लेट इल्ड यहां से इसने लावा बाहर निकला और और प्रेड करने लग गया यह जगा पूरा इंडिया आगी तरह मूव आkem यहां पर फिर इसे आखे मूँव करता है आगे आगे करने के बाद आपका यह यूरेशन प्लेट आपकर में जाके इस तरीके से ल because of the reunion island hot spot यहाँ पे आपका जो hot spot था इससे इस तरीके से magma निकल रहा था और यही से हमारा बनता है क्या? Deccan Plattew यही से बनके तैयार हो जाता है I hope यहाँ पे क्रिये बात समझ में आगी होगी Deccan Plattew का formation क्यों हुआ? Because of hot spot कहां का hot spot? reunion island का यह कई बार रिपीट कर चुक हो मैं यह एकदम crystal clear हो गया होगा नहीं कुआ तो दोबारा सुन लीजिए यह तुछ है आगे move करते हैं लोग नेक्स टॉपिक पर अब बात करते हैं हम लोग कौन कौन से landforms कौन-कौन से landforms बनाते हैं because of volcanic eruptions. वालकनिक eruptions के वज़ए से कौन-कौन से landforms तयार होते हैं, यह देखेंगे. अब landforms कौन से बनेंगे? देखिए, आपके दो प्रकार के landforms बन सकते हैं. एक हो सकता intrusive, एक होता extrusive. यह देखिए, आपका plate है. प्लेट के नीचे आपका, let us say, आपका magma है, और magma यहां से बाहर आया. हो सकता है, अगर यह बाहर आ गया, अगर यह बाहर आ गया, तो तो आपका बनाएगा extrusive. ठीक है, बाहर आके क्या बना सकता है? यह तो आपका ऐसा mountain बना देगा, यह तो आपका plateau बना देगा. क्या हम लोग volcanic plateau अभी पढ़के आए है, तो यह तो complete हो गया, इसके बार में नहीं सोचना, यह पढ़ चुक है हम लोग, ठीक है? हमने देखा, hot spot के पास आजाए, जब move करता है तो इस प्रकार से volcanic plateau देखने को मिलेगा हमें, ठीक है? यह तो आपके mountain बना देगा, अब mountain कितन प्रकार के आपके volcanic mountains हैं, यह हम लोग आगे study करेंगे, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, और intrusive क्या होता है? कभी-कभी ऐसा होता है कि यह magma नीचे है आपके, उपर plate है, लेकिन यह जमीन के उपर आ नहीं पाया, magma यहीं पे आपका क्या हो गया? freeze कर गया, crust आपका surface पे आ नहीं पाया, surface के नीचे आपका यह crust में, यह हो गया solidified, तो इसको बोलतेंगे intrusive forms, intrusive landforms, ठीक है? तो intrusive landforms पढ़ेंगे और volcanic mountains हम लोग पढ़ेंगे, extrusive में, volcanic plateaus हम लोग अल्रेडी cover कर चुके हैं, ठीक है? I hope इत्ती बात समन्में आ गई होगी. कहानी स्टार्ट करते हैं हम लोग, किसकी, intrusive landforms की, intrusive landforms, देखें, intrusive landforms की अगर हम बात करें, तो यहाँ पे, हमें समझ में आया ना, magma आता है, बीच में अटक जाता है, डेग्राम देख लेते हैं, समझ में आ जाएगा, यह देखिए, magma यहाँ से निकला, यही प करते हैं, intrusive landforms, अब देखें, अलग-अलग फरकार की landform होता है, एक होता है, बैथोलित, लार्ज ग्रानाइटिक रॉक बोडीज धाट फॉर्म देखें, एक होता है, बैथोलित, एक होता है, प्लूटों, तो बैथोलित, प्लूटों का बड़ा वर्जन है, बैगराम मे यहां देखा हमें, यह आपका प्लूटों है, यह आपका यहां पर देखें, यह आपका यहां पर देखें, यह आपका बैथोलित, साइज में बड़ा कॉन सा है, प्लूटों, एक ही बात है, बैथोलित आपका साइज में बड़ा होता है, ठीक है, बड़े साइज का आपका अगर यह महमा अटक जाता है आपका सॉलिधिवाई कर रहे आता है जमीन के अंदर तो बैतुलित बोल देते हैं ठीक है देखा है अमने लार्ज ग्रनेटिक रॉग बॉड़ी इस दाट फॉर कोर हम ने बार कहीं बार यह जो बैतुलित होते हैं माउंटेन के कोर बनते हैं horizontal structure जो ऐसा फ्रीज कर गया है और यह आपका डाइक क्या है आपका vertical structure यह की wall-like structure यह यह dike हो गया है सिसल और डाइक आप देख सकते हैं इसके लाबा और क्या होता है एक होता है लाकोलिथ dome like structure minor part of dome like batholith ठीक है ये छोटे आकार के आपके batholith होते हैं जो कि ऐसे dome shape के पाए जाते हैं dome shape का अगर पाए जाएगा देख लेते हैं भाई, lacolith देख रहे हैं आप dome shape का है ये, ये कि ऐसे dome shape का है, तो lacolith आ dome shape dome shape आकरितियां जो हैं वो lacolith होते हैं ये कलावा आपका lapolith होता है और facolith होता है दीख है, लापolith और facolith क्या होता है देख लेते हैं तो क्या कहा रहा है, facolith और wavy structure wavy structure मतलब कुछ इस तरीके से ऐसे wavy structure आपके दिखेंगे तो हम लोग बोल देते हैं lacolith और facolith sorry, lapolith होता है saucer shaped कुछ इस तरीके से ये हो जाएगा आपका lopo, lapolith और ये जो आपका wavy structure है ये हो जाएगा facolith ठीक है, wavy structure आपका facolith हो जाएगा तो अब हमको ये समझ में आ गया facolith और facolith तो basically anti-cline और syncline होता है, ये होता है anti-cline, ये होता है syncline, तो ये anti-cline anti-cline बोलता है इसको बोलता है syncline anti-cline और syncline आपका land का structure होता है, उसी के ऊपर ये देखिए ऐसे freeze हो जाता है, facolith तो wavy structure form कर देता है facolith समझ में आ गया wavy structure saucer shaped अगर होगा तो वो हो जाता है, lopolith saucer shaped, मतलब ये इस तरीके का shape का, अगर आपका ऐसे freeze हो जाएगा तो इसको क्या बोलेंगे हम लोग, lapolith lapolith, ये सारे हम लोग ने intrusive structure देख लिए हमने तो अभी हम लोग intrusive complete कर चुके है extrusive की बात करें, तो platews हम लोग देख चुके है अब हम लोग volcanoes की बात करते है volcanic mountains, ठीक है कितने प्रकार की होती है ठीक है, types of volcanic mountains की बात करें तो cinder cones, composite of one kilo, shield volcanoes या lava domes हमें देखने को मिलेगा एक करके देख लेते हैं सारे सबसे बेले बात करते हैं, cinder domes cinder domes का मतलब क्या होता है आपका ये ash और ash या cinder से बने होते है ठीक है, rock होती ही, rock ठीक है, rock से बना होगा ठीक है, rock या ashes निकलते हैं mountain से ठीक है, ये सबसे ज़्यादा common प्रकार का वालके नों देखने को मिला है ठीक है, only a few hundred meters tall ज़्यादा tall नहीं होते है few hundred meters tall होते हैं ये ठीक है, ये आपके steep होते हैं काफी steep होते हैं, देखे, steep देख रहे हैं इतना steep है ये, काफी steep होते हैं और conical होते हैं ठीक है, लेकिन इसमें एक single vent होता है कहीं सारे वालके नों आपको multiple vent देखने को मिलेगा कि ये देखिए, यहाँ से भी निकल रहा है यहाँ से भी निकल रहा है तरल होते हैं, तो यह आपके इस प्रकार के जो cones होते हैं इसे कहते हैं cinder cones mainly formed of ash and cinder तरद तर यह ash के बने होते हैं ash या cinders के बने होते हैं राक और राक का बना हुआ पुरा mountain है उससे basically यह ज़्यादा आपका form होता है तो हम लोगों देख लिया cinder cones के बारे में next बात करते हैं हम लोग composite volcanoes के composite volcanoes पर देखे कहीं सारे ऐसा मू है एक मू यहाँ है एक मू किनारे है तो ऐसे layer by layer बनते है composite volcanoes पहले एक layer बन गया अंदर से फिर निकला एक और layer इस तरीके से form हो गया एक और layer इस तरीके से form हो गया आपका इसे बनता है composite volcanoes इसे बोलता है strato volcanoes भी बोलता है layer by layer form हो रहा है ना एक layer के ऊपर दूसरा layer तीसरा layer ऐसे बन रहा है तो यह strato volcano भी बोलता है काफी tall होते है यह काफी tall होते है इनकी काफी जादा होती है देखने को मिलेगा आपको ठीक है made up of layers of lava, ash, pumice, tephra, viscous lava lava कैसा होता है, viscous होता है यहां का ठीक है यह viscous lava है, बनता है आपका composite volcano में cause them to tall peaks, काफी जादा tall होते हैं rounded होते हैं cones, cones आपके ऐसे rounded cones होते हैं और tall peaks होता है, height में सबसे जादा होगा यह composite volcano, ठीक हर एक नई eruption के साथ एक नएा layer बनता चला जाता है, और जादा यह उचा होता चला जाता है यह बात हो गई composite volcano की, viscosity कितनी होती है viscosity high होती है, viscosity इसकी काफी high होती है और height भी होता यह, इसका काफी जादा हाई होता है फिर बात करते हैं वह लो, shield volcanoes की, shield volcanoes इतने high नहीं होता है दो इसका lava काफी जादा fluid होता है उनको देखने को मिलता है बोख चृम की करने ने जादा श्तीप नहीं होते शहके के लिए नेख ॅ इंय को की अधर मे अधरा हुआ है www.next बात करते हैं लावा डॉम्स की लावा डॉम्स की बात करें यह आपके hemispherical shape के हो सकता है या irregular shape के भी आपके हो सकता है तो देखिए इस प्रकार के lava domes आपको देखने को मिलेगा जहां से ऐसा lava बाहर निकला लेकिन दिक्कत क्या है इसमें आपका जाधा अंदर से जाधा gas और अंदर से pressure build-up नहीं होता जाधा gas और pressure build-up नहीं ह इरफ्शन के time पर the lava is too viscous, काफी जाधा viscous है देखिए आपका lava काफी viscous है ठीक है लेकिन अंदर से कोई pressure नहीं पहुच रहा है प्रेशर काफी कम है अंदर से तो यह जो lava है बाहर नहीं निकल पाता है और इसके मूँ के आसपास इखटा होता रहता है इखटा रहता होता है enough gas or pressure to erupt explosively, explosive eruption का इसमें capacity जाधा नहीं होती, तो ऐसे को बोलते है हम लोग lava domes, तो composite volcano से कैसे different है, देखिए आपका viscous तो था लेकिन अंदर से pressure भी काफी जाधा बिल्ड हो रहा था ना, तभी जाधा explosion के साथ बाहर निकल रहा था, लेकिन यहाँ lava domes में ऐसा देखने को नह नहीं हो रहा है, मैगमा को धक्का देने के लिए, और viscous है, तो गट्टा हो जा रहा है आपके trend के पास, यह lava domes हो गया, lava domes के बाद हम लोग बात करने, caldera, caldera क्या होता है, caldera, caldera क्या होता है, देखिए आपका यह volcano है, यह आपका volcano का मूँ छोटा सा मूँ है, अंदर स volcanic eruption हुआ, लेकिन इतने जादा तेजी से हुआ, कि इसने इसका पूरा मूँ ही साफ कर दिया, पूरा area को इसने गड़ा बना दिया, caldera is a large depression, यह देखिए आप देख रहे हैं, फोटो में देख सकता है, इतना बड़ा गड़ा बना दिया, इतना तेजी से explosion हुआ, कि इसका vents हैं, जो आपका जो भी mountain था, जो भी आपका mountain था, उसका जो यह मूँ था, यह पूरी तरीके से destroy हो जाएगा, और destroy होके यह बड़ा एक गड़ा बना देगा, ठीक है, इसी कड़े को हम लोग large depression को बोलते हैं, caldera, caldera is a large depression that forms in a volcano, erupts and collapse, erupts किया और collapse कर गया, during an eruption magma is expelled from the magma chamber underneath the volcano, when the magma chamber empties the sides on the top of the volcano collapse, जब अंदर से ऐसे फटता है न, तो side से यह collapse कर याता है, और ऐसे बड़े-बड़े गड़े मना देता है, तो यह बात होगी हमारे caldera की, तो इसके साथ ही हम लोग ने आज का लेक्टर, इसके साथ ही हम लोग ने finish कर दिया है, अब हम लोग, volcanoes थेंक यू बरी मच्च